सो हाय गाइस, आ चुके हैं एक और न्यू वीडियो के साथ वापस। तो भाई आज के इस वाले वीडियो पर आपको बताऊंगा कि आपका जो PEEK & FIRE ये वाला जो चीज़ है, ये वाला बहुत सारे बंदे का क्या प्रॉब्लम होता है। कोई स्कोप ओपन करता है तो स्कोप ओपन होता ही नहीं है, कोई मतलब स्कोप ओपन करके फायर कर रहा है तो कवर में भी इसी तरह करके जा रहा है, कोई अटक के जा रहा है, जैसे कि कुछ आप लोग इस तरह से जा रहे हो, कोई मतलब स्कोप ओपन कर रहा है स्कोप ओपन ही नहीं हो रहा, वो इस तरह करके कवर में जा रहा है फायर करते हुए, किसी का ये स्कोप क्लिक हुआ फिर बीच बीच में हट जा रहा। तो ये सारा कुछ प्रॉब्लम क्यों होता है और भाई टू फिंगर वालों के लिए यहाँ पर क्या सेटिंग है PEEK & FIRE का, थ्री फिंगर वालों के लिए, फोर फिंगर वालों के लिए और फाइव फिंगर वालों के लिए। तो गाइस यहाँ पर मैं अभी देख सकते हो लेआउट टू फिंगर में करके रखा हूँ यू वो इसलिए क्योंकि मैं बताने के लिए, आप ये मत बोलना कि फाइव से फोर, फोर से टू में आ गया अब एक से खेलेगा, तो ऐसा नहीं है। टू फिंगर मैंने इसलिए यहाँ पर किया, अभी आपको मैं कुछ बताऊँगा। देखो टू फिंगर वालों के लिए क्या सेटिंग सबसे ज़्यादा बेटर रहेगा PEEK & FIRE के लिए। सो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर ट्यूटोरियल जो आपका होता है। देखो आप एक चीज़ माइंड पे याद रखना, पहले लीन मोड जो होता है गाइस आपका, ये लीन मोड ये काम करता है PEEK & FIRE बटन का, ठीक है, ये वाला का काम करता है। अब जो गाइस टैप होल्ड का, जो टैप होल्ड मिक्स जो भी रहता है, आप लीन मोड को यहाँ पर टैप में कर दोगे तो देखो ये PEEK & FIRE, देखो यहाँ पर जो पिक बटन है आपका, ये देखो ये सही रह गया टैप में, मतलब आप टैप करोगे तो हटेगा, टैप करोगे तो रहेगा। तो ये चीज़ होता है। जो लीन मोड होता है ये रहता है आपका PEEK & FIRE बटन के लिए, और जो आपका स्कोप मोड होता है वो होता है ये वाला जो आप देख रहे हो यहाँ पर, ये बटन के लिए, जो स्टेट स्कोप जो आपका ओपन होता है, तो ये स्कोप ऑन का होता है ये वाला, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना आप, स्कोप मोड जो होता है हम लोग का ये चीज़ होता है, और आप लोग का जो यहाँ पर लीन मोड है ये वाला गाइस पिक के लिए होता है, ठीक है, पिक बटन के लिए। तो गाइस लीन मोड में आपको टैप में रखना चाहिए या फिर होल्ड में रखना चाहिए टू फिंगर वालों, अगर ये जगह पे आप PEEK & FIRE बटन को यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपको टैप में रखना चाहिए या फिर होल्ड में रखना चाहिए। सो गाइस यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप अगर यहाँ पर होल्ड में रखते हो तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। देखो जैसे कि यहाँ पर आप अगर इसे होल्ड पे कर देते लीन मोड को, जैसे कि मैंने कहा ये पिक एंड का काम करता पिक एंड स्कोप का, तो देखो आप अगर इसे होल्ड पे रखते हो यहाँ पर, तो आप अगर इसे होल्ड करोगे तो फायर कहाँ से करोगे आप, ठीक है। आप फायर करोगे तो आपको होल्ड फिर यहाँ पर क्लिक करना होगा और आपको फायर भी करना, तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होगा, मतलब होगा ही नहीं आपसे, इम्पॉसिबल अगर ये वाले से आप फायर कर रहे हो एनिमी को, क्योंकि आप इसे प्रेस करके फिर और एक फिंगर कहाँ से मतलब लाओगे, आप तो फोर फिंगर थ्री फिंगर हो नहीं, ठीक है। तो यही चीज़ है, आप लोग यहाँ पर टैप में रखना जो टू फिंगर यहाँ पर PEEK & FIRE बटन को यूज़ करते हो। अब गाइस देखो यहाँ पर ईजिली आप ऐसे करके मतलब मार सकते हो, तो ये टैप में आप रखना, एक चीज़ आप माइंड पे रखना, टू फिंगर अगर आप हो तो ये लीन मोड को यहाँ पर टैप में रखना ये दोनों बटन्स के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं गाइस हमारा पिक जो है यहाँ पर स्कोप ओपन होता क्यों नहीं। सो गाइस यहाँ पर जो PEEK & OPEN SCOPE जो है इसे आप ऑन कर दो तो गाइस आपका ये वाला जो चीज़ हो जाएगा। देखो आप इजीली ओपन यहाँ पर हो रहा है, मारो यहाँ पर और कवर पे चले जाओ, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा सही होगा आपके लिए। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पर जो peek and scope peek and fire button जो हमारा, मतलब ये दो को, तो ये दो को बहुत सारे बंदे इधर यूज़ करते हो, तो ये लोग के लिए मैं बताऊँगा यहाँ पर आप ये यूज़ करो, होल्ड यूज़ करो, ठीक है, टैप मत यूज़ करो, आपका रिएक्शन और भी ज़्यादा फास्ट होगा अगर आप होल्ड पे रखते हो तो। जैसे कि आप यहाँ पर टैप करोगे, यहाँ फायर करोगे, फिर टैप करोगे, फिर कवर में जाओगे, तो बहुत टाइम लग जाएगा।
तो वही चीज़ अगर आप लोग यहाँ पर होल्ड पे करते हो, और गाइस देखो होल्ड पे करते हो तो क्या फ़ायदा है, आप लोग जैसे मतलब यहाँ पर आओगे, मतलब कवर से बाहर आओगे, ये क्लिक प्रेस करना और ये फायर करना और फट से कवर पे आना, क्योंकि ये होल्ड पे रहेगा, आपका स्कोप को दोबारा टैप करने का कोई ज़रूरत नहीं है। आप आओ यहाँ पर फायर करो और घिसक जाओ, ठीक है। लेकिन अगर आप इसे टैप करोगे फिर इसे टैप करोगे तो हटेगा, तो गाइस बहुत टाइम लग जाएगा। तो यही चीज़ें अगर आप यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हो पिक एंड फायर बटन को टू फिंगर वालों, तो गाइज यहाँ पर आप होल्ड में रखना, और यहाँ पर पिक एंड फायर यूज़ कर रहे हो ये वाला जगह पे, तो गाइज आप टैप में रखना, ठीक है। तो चलो अभी बात करते हैं हम हमारा थ्री फिंगर और फोर फिंगर। तो गाइज़ यहाँ पर देखो फोर फिंगर जो होता है, पहले मैं फोर फिंगर बता देता हूँ, और जो थ्री फिंगर है गाइज़ उनके लिए भी मैं यहाँ पर बताऊँगा। तो फोर फिंगर वालों के लिए गाइज़ देखो जैसे कि उन लोगों का इंपॉर्टेंट क्या चीज़ रहता है, यहाँ पर रहता है ये, यहाँ पर रहता है ये, और एक जो फायर बटन है यहाँ पर रहता है ये वाले जगह पे। तो अब जो उन लोगों का क्या चीज़ है कि यहाँ से कवर से आएंगे, यहाँ से इसको ओपन करेंगे, तो गाइज़ ये बहुत ही गलत होगा आपको लोगों के लिए। तो गाइज़ एक चीज़ फोर फिंगर वालों के लिए यहाँ पर एक चीज़ और मैंने बाकी कर दिया, ये वाला चीज़, हाँ अब गाइज़ टोटली हो चुका है। तो गाइज़ फोर फिंगर वालों के लिए देखो ये ओपन करेगा फिर ये ओपन करेगा, तो गाइज़ बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। या फिर आप डायरेक्ट ऐसे ओपन करके रख रहे हो तो ये भी गाइज़ एक तरह से मतलब मैं बोलूँगा गलती है, क्योंकि आप अगर ये रखते हो और इसी के साथ साथ आप ये भी करते हो तो गाइज़ दिक्कत हो सकता है। तो आप ये बंद कर दो अपना, फोर फिंगर वालों के लिए है ये, आप बंद कर देना, और आपका जो ये दोनों होल्ड पे रखना, इससे क्या फ़ायदा होगा देखो ये चीज़, ये चीज़ आप कर सकते हो, आप फट से मतलब कवर से लेके यहाँ पर जा भी सकते हो फायर करते हुए, ठीक है, ये चीज़ आप कर सकते हो। और वही चीज़ अगर आप यहाँ पर टैप पे कर दोगे तो गाइज़ आपको दिक्कत होगा, जैसे कि आप यहाँ पर कर रहे हो, ये कर रहे हो, फिर आपको ये करोगे, फिर आप इसे हटाओगे तो ऐसे ही रह जाएगा, ठीक है। तो आप टैप पे मत रखना, ये चीज़ जो आपका ऐसे ही रह जाएगा अगर आप टैप में रखते हो ये चीज़ को। हाँ अगर आप यहाँ पर मिक्स्ड, मिक्स्ड पे करते हो तो गाइज़ आपके लिए सही है, मिक्स्ड में कर दोगे तो देखो आपका होल्ड वाला काम हो जाएगा, और आप यहाँ पर देखो छोड़ दोगे तो हट भी जाएगा। और यहाँ पर अभी इसको ओपन किए और हमारा इसे टैप में किए तो गाइज़ देखो टैप में भी रह जाएगा। तो गाइज़ मिक्स्ड का यही काम है, दोनों चीज़ वर्क हो जाएगा, टैप भी और होल्ड भी। अब गाइज़ ये ये जो स्कोप है इसे आप अगर होल्ड करना चाहते हो, देखो ये होल्ड नहीं हो रहा, मतलब इसे हम क्लिक कर रहे हैं तो ये हट जा रहा है, मतलब ये होल्ड पे अभी है। तो गाइज़ इसे आपको मतलब एक बार क्लिक करोगे तो ये रहना चाहिए। तो गाइज़ ये नीचे वाला पे आएंगे स्कोप मोड पे, यहाँ पर आप टैप करोगे तो ये चीज़ अब रहेगा, देखो ये चीज़ अभी रहेगा, छोड़ दोगे यहाँ पर मतलब क्लिक करोगे तो हट जाएगा, मतलब ये टैप पे। और अगर आप मिस्ट पे करोगे तो यहाँ पर इस आपका स्कोप जो ओपन भी होगा, क्लिक करोगे छूट भी जाएगा, मतलब हट भी जाएगा, और इसे होल्ड करके रखोगे तो भी ये रह जाएगा, छोड़ दोगे तो हट भी जाएगा। तो मिस्ट में गाइस दोनों काम हो जाता है। सो गाइस आप अगर मिस्ट में भी रखते हो तो आपके लिए सही है, लेकिन आप अगर यहाँ पर टैप में रखते हो तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है। मतलब एक बार आप टैप करोगे फिर ये करोगे फिर कवर पे जाओगे तो गाइस बहुत टाइम लग जाएगा। तो फोर फिंगर वालों के लिए सबसे ज़्यादा जो बेस्ट सेटिंग होता है गाइस, आप दोनों को मिक्स्ड पे रख सकते हो या फिर दोनों को होल्ड पे रख सकते हो। सो गाइस मैं यहाँ पर होल्ड पे यूज़ करता हूँ क्योंकि मुझे मतलब स्कोप को ओपन करके रखना अच्छा नहीं लगता, फट से मार के सब छोड़ दो, आपका स्कोप सारा कुछ बंद हो जाएगा अपने आप, होल्ड पे रखते हो तो। लेकिन मिक्स्ड पे रखते हो तो ये ये चीज़ आपसे नहीं होगा, आप अगर होल्ड करके रखते हो तो होगा, लेकिन आप अगर एक फर्स्ट में क्लिक हो गया या फिर ऐसे हो गया तो ये ऐसे ही रह जाएगा, तो हटाने में टाइम लग सकता है। इसलिए फोर फिंगर वालों के लिए मैं यहाँ पर होल्ड में ये करूँगा, सजेस्ट करूँगा। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पर three finger. So guys three finger वालों के लिए क्या सेटिंग रहता है, जैसे कि यहाँ पर मान लो जो उनका बेसिक सेटिंग रहता है वो कुछ यहाँ रहता है इसको इस वाले जगह पे, और पिक एंड फायर बटन कुछ इस वाले जगह पे रहता है, क्योंकि वो थंब से ही सारा कुछ करते हैं थ्री थ्री फिंगर ये राइट साइड में। सो गाइस देखो यहाँ पर अब मैं आपको सजेस्ट करूँगा ये वाला जो है इसे आप होल्ड पे मत रखना, ये वाला जो स्कोप मोड है इसे आप होल्ड पे मत रखना, आप टैप पे रखो यहाँ पर। देखो क्यों, क्योंकि आप टैप करोगे तो ही आपको मतलब यहाँ से जो देख सकते हो एनिमी वगैरह कहाँ पर है, इस तरह कर सकते हो ये चीज़, ये चीज़, फिर आप इसे हटा सकते हो। लेकिन जो गाइज आपका अगर आप इसे होल्ड पे रखते हो तो गाइज आप होल्ड पे रख के देखो, जैसे कि यहाँ पर हम होल्ड पे कर देते हैं तो होल्ड पे रख के आप एनिमी को तो मार दोगे, ठीक है, लेकिन जो आपका पिक एंड फायर बटन है वो आप यूज़ नहीं कर सकते हो, क्योंकि आपका जो थंब है गाइज यहीं पर यूज़ हो रहा है। तो आप अगर ऐसे करोगे तो आपसे नहीं होगा। तो यही चीज़ है, आप इसको स्कोप मोड को यहाँ पर टैप में कर दो और गाइस इसको आप इजीली स्कोप को ओपन कर दो और ऐसे करके इजीली आप एनिमी को देखो, ताकि आपको कोई हेड नहीं ले पाएगा जल्दी, और दूर के बंदे को आप स्कोप ऑन करके देखो कि बंदे कहाँ पर है, ठीक है। तो आप अगर अगर आप यहाँ पर ये हो गाइज थ्री फिंगर हो तो आप इसे टैप पे रखना ये वाला स्कोप को। बाकी ये दोनों आप ये भी रख सकते हो, जैसे कि यहाँ पर ये वाला ऑन कर सकते हो पिक एंड ओपन स्कोप, ताकि अगर आप कवर में हो यहाँ पर तो गाइज इजीली आप यहाँ पर ये करके मारो और यहाँ निकल जाओ, ठीक है, मारो और छोड़ दो, ठीक है। तो यही चीज़ है। आप अगर इसे ये जो है guys peek and open इसको इसको आप ओपन में भी रख सकते हो, आपके लिए फ़ायदा होगा। और यहाँ पर जो है होल्ड पे ही लीन मोड को रख सकते हो, जो लीन मोड मैंने बताया कि आपको पिक एंड फायर बटन का काम करता है, तो होल्ड में तो गाइज ये जो बटन है आपका, ये देखो आप प्रेस करके रखोगे तो रहेगा, छोड़ दोगे तो हट जाएगा, ठीक है, प्रेस करके रखोगे रहेगा, छोड़ दोगे हट जाएगा। तो यही चीज़ है, आप अगर थ्री फिंगर हो तो गाइज ये चीज़ भी रख सकते हो, ये और छोड़ दो हट जाएगा, ठीक है। तो होल्ड पे ही रखना आप लोग थ्री फिंगर हो तो पिक एंड फायर बटन को। और ये जो है गाइस ये आपको टैप पे रखना थ्री फिंगर वालों के लिए, और फोर फिंगर वालों के लिए गाइस सारा कुछ होल्ड पे रखना, होल्ड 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 पे, और ये वाला ऑप्शन को बंद कर देना फोर फिंगर वालों के लिए। और जो टू फिंगर है उन लोगों को भी मैंने फर्स्ट में बता ही दिया। सो गाइज I hope कि ये वाला वीडियो आपको सही लगा होगा और आप समझ ही होंगे, नहीं समझे होंगे तो आप कमेंट में बताना गाइज, मैं कोशिश करूँगा छोटा सा और एक वीडियो लाने का, आप अगर नहीं समझ पाए हो तो। तो भाई यही था आज के इस वाले वीडियो पे, और वीडियो सही लगे, हेल्प मिला होगा तो अपने फ्रेंड के साथ जल्दी से शेयर करो और एक लाइक कमेंट करो वीडियो पे, एक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata, bye bye.